SM Studies YouTube channel अंतर्गत स्वाध्यायमाला उपक्रम आपका सहर्ष स्वागत। कक्षा सातवीं, विषय Hindi, पाठ फूल और कांटे, कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, स्वाध्याय कृति। बताओ तो सही, तुम्हें कौन सा फूल पसंद है, क्यों? निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर बताओ। फूल का नाम, उपयोग और गंध। उत्तर, मुझे गुलाब का फूल अति प्रिय है। इसे फूलों का राजा माना जाता है। गुलाब कई रंगों के होते हैं, जैसे लाल, गुलाबी, सफ़ेद, पीले, बैंगनी आदि। इसकी सुगंध बड़ी आकर्षक और लुभावनी होती है। इनकी सुगंध के कारण गुलाब का इत्र भी बनाया जाता है। यह लगभग हर बगीचे में पाया जाने वाला एक आम पौधा है। गुलाब के कई पौधों के कई उपयोग हैं। गुलाब न केवल सजावट में ही काम आता है, बल्कि इससे कई प्रकार के इत्र भी बनाए जाते हैं। गुलाब में औषधीय गुण होने के कारण इससे गुलाब जल और कई प्रकार के सौंदर्य उत्पाद भी बनाए जाते हैं। खोजबीन, आसपास के पेड़ पौधों के नामों का वर्गीकरण करो। छोटे पौधे गुलाब, गुड़हल और गेंदा। मध्यम पौधे पपीता, अमरूद और केला। बड़े पेड़ पीपल, बरगद और आम। अगला प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। क, रात में उन पर चमकता चांद भी एक ही सी चांदनी है डालता। ख, प्यार डूबी तितलियों के पर कतर भंवर का है वेध देता श्यामतन। प्रश्न, एक वाक्य में उत्तर लिखो। फूल किनको गोद में लेता है? उत्तर, फूल तितलियों को गोद में लेता है। दूसरा, बड़प्पन की कसर रह जाने पर क्या काम नहीं देती? उत्तर, बड़प्पन की कसर रह जाने पर कुल की बड़ाई काम नहीं देती। तीसरा, कौन एक सा बरसता है? उत्तर, मेह एक सा बरसता है। चौथा, फूल किसको रस पिलाता है? उत्तर, फूल भंवरों को रस पिलाता है। अगला प्रश्न, भाषा की ओर समानार्थी और विरुद्धार्थी शब्दों की जोड़ियां ढूंढो और उनका वाक्य में प्रयोग करो। समानार्थी शब्द पुष्प फूल, माँ पुष्पों से भगवान की पूजा करती है। दूसरा वाक्य, मैंने गुलाब का फूल देकर उनका स्वागत किया। दूसरी जोड़ी, मेह बादल। वाक्य, आसमान में काले मेह छाए हैं। दूसरा, बादल थे लेकिन बारिश नहीं हुई। तीसरी जोड़ी, हवा पवन। पहला वाक्य, शीतल हवा बह रही है। दूसरा, पवन के झोंके से वृक्ष गिर गया।
चौथी जोड़ी, पानी जल। वाक्य, मैं पानी पीकर खेलने के लिए चला गया। दूसरा, जल ही जीवन है। विरुद्धार्थी शब्द, पहली जोड़ी, रात दिन। वाक्य, राम रात के समय घूमने के लिए गया था। दूसरा, बहुत दिनों से मैं उसका इंतज़ार कर रहा हूँ। दूसरी जोड़ी, छोटा बड़ा। वाक्य, कोई काम छोटा नहीं होता। दूसरा, मेरा बड़ा भाई राजस्थान में रहता है। तीसरी जोड़ी, अस्त उदय। वाक्य, सूर्य का अस्त होने से पहले अपना कार्य पूरा करो। दूसरा, सूर्य का उदय होने के बाद दिन शुरू होता है। चौथी जोड़ी, सम्मान अपमान। वाक्य, मैंने परीक्षा में पहला क्रमांक पाया, इसलिए गांव वालों ने मेरा सम्मान किया। दूसरा, किसी भी व्यक्ति का अपमान करना अच्छी बात नहीं। धन्यवाद।